Hey guys, this is CA Mohnish Vora, your educator for CA Foundation Economics and BCK. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Unacademy CA Foundation YouTube channel पे। दोस्तों, लॉ एंड अकाउंट्स का पेपर जून 23 वाले बच्चों का हो चुका है एंड अब हमारे MCQ Papers की बारी है मैथमेटिक्स एंड Economics. तो इसमें दोस्तों मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि आपका आंसर शीट किस प्रकार का होगा, OMR sheet जो होती है वो कैसी आपकी होती है, आपको कैसे मिलेगी वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये है सैंपल OMR sheet जो इंस्टीट्यूट ने अपनी ही वेबसाइट पे अपलोड किया हुआ है, मैं वहीं से चीज़ आपके लिए लेके आया हूँ, राइट। थोड़ा सा ये ब्लर इसलिए क्योंकि इंस्टीट्यूट ने थोड़ा सा ऐसा फोटो डाला है, थोड़ा ब्लर है, क्या करें, कोई दिक्कत नहीं है, ध्यान देंगे। सबसे पहले आपको जो यहाँ पे रोल नंबर आपका जो लिखना है ये पेन से लिखना है आपको। ये रोल नंबर आप कैसे लिखेंगे, ये पेन से आप लिखेंगे, पर जब आप एनसर्कल करेंगे ना यहाँ पे, जब आप यहाँ पे एनसर्कल करेंगे ये रोल नंबर्स को, तो वो पेंसिल से आपको करना है, ठीक है। फिर वैसे ही यहाँ पे क्वेश्चन बुकलेट कोड होगा, ये भी आपको पेन से लिखना है, लेकिन यहाँ पे एनसर्कल पेंसिल से करेंगे, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे आपको आपका मीडियम पेन से लिखना है, लेकिन एनसर्कल पेंसिल से। Same question booklet, question paper booklet number भी पेन से लिखेंगे, एनसर्कल पेंसिल से, ठीक है। अब सर पेंसिल कौन सी यूज करें, हमें पेंसिल यूज करनी बेटा एच बी पेंसिल। तो मार्केट में कोई भी आप अप्सरा नटराज कंपनी की आप जो है एच बी पेंसिल ले लीजिए, जिसको शार्प करना पड़ता है, साथ में इरेजर लेके जाना याद से, है ना, वॉच पहन के जाना, ठीक है। अच्छा, साथ ही साथ जो कुछ बच्चों को ना वहां पे स्टाइल मारनी रहती है तो लेड पेंसिल लेके जाते हैं, मस्त लेड पेंसिल। अब लेड पेंसिल से क्या होता है ना कि वहां पे लिखते लिखते बहुत बार लेड टूट जाती, तो ऐसी हरकतें मत करो। उन्होंने नॉर्मल पेंसिल बोला है एच बी पेंसिल, तो प्लीज़ एच बी पेंसिल ही यूज़ करना है आपको। समझ रहे बात क्या बोल रहा हूँ? तो जैसे आप, आपको लगता है क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर है ऑप्शन बी, तो बी को आपने पेंसिल से एनसर्कल करना है, समझ रहे बात, राइट। आपको लगता है क्वेश्चन 6 का आंसर है ऑप्शन है, तो पेंसिल से एनसर्कल करेंगे। अब लगता है सर आंसर चेंज करना है, तो बहुत अच्छे से इसको पूरा मिटाना है आपको कि कुछ भी उसका दाग बचना नहीं चाहिए, और फिर आप बाकी जो आपको दूसरा आंसर लगता है उसको आप क्या करें बताओ, उसको एनसर्कल करें। समझ रहे बात क्या बोल रहा हूँ? अच्छा सर यहाँ पे अगर टिक मार दिया तो चलेगा? नहीं सर क्वेश्चन पेपर में टिक मारा चलेगा? नहीं, उसको हम उसको आंसर कंसिडर नहीं किया जाता है। अच्छा अगली बात सर, कुछ लोगों को ऐसी आदत होती है वो यहाँ पे ना भगवान वगैरह का नाम लिख देते हैं। आप जिस भी भगवान में मानते हैं अच्छी बात है, आप अपने मन में अपने भगवान को याद करें, लेकिन प्लीज़ कहीं पे भी आपके आंसर शीट में ये जो, जो भी ब्लैंक स्पेसेस बची हुई है यहाँ पे कुछ भी चीज़ें आपको नहीं लिखनी है, एज it is उसको ब्लैंक रहने दे बेटा, मन में याद करें भगवान को। प्लीज़ आपके आंसर शीट में अगर आपने कुछ भी ऐसा लिख दिया तो वो अनफेयर मीन्स माना जाता है, चीटिंग माना जाता है, आपको आपका रिजल्ट विदहेल्ड कर लेंगे। समझ रहे बात? ऐसी हरकतें प्लीज़ ना करें, ठीक है। अच्छा साथ ही साथ जो है कुछ बच्चे क्या करते हैं उनको लगता अरे यार ये क्वेश्चन नंबर 25 नहीं जम रहा है, बाजू वाले बोले 20, अब वो भी ऐसा कर रहा, आपको बताना आंसर।
तो बेटा ऐसा होगा नहीं, दोनों के क्वेश्चंस होंगे सेम लेकिन जम्बल्ड हो जाते हैं। मतलब आपका क्वेश्चन नंबर वन बाजू वाले का क्वेश्चन नंबर टू हो सकता है, आपका क्वेश्चन नंबर टू बाजू वाले का क्वेश्चन नंबर एटीन हो सकता है। ऐसा तो चीटिंग तो हो ही नहीं सकती और करनी भी नहीं है, समझ रहे हो बात? चीटिंग हो भी नहीं सकती और करनी भी नहीं है। अगर चीटिंग किया और पकड़े गए तो भाई फिर ख़त्म, फिर आप एग्जाम दे ही नहीं पाएंगे अगला भी। तो कृपया करके ऐसी हरकतें ना करें, है ना। अपने प्रेपरेशन में विश्वास रखें, आप सबने पढ़ाई की होंगी अच्छे से, आप ज़रूर पास होंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे देन आपको यहाँ पे आईसीआई का स्टैम्प आएगा तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको आपका सिग्नेचर करना है पेन से। यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है आपका, राइट। एंड यहाँ पे देन इनविजिलेटर पेन से सिग्नेचर करेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे आ, और मैंने क्या बोला, प्लीज़ हाँ ऐसी कोई भी मार्किंग यहाँ पे नहीं करनी, ठीक है। सर रफ पेज, हमको अगर रफ वर्किंग करनी है तो यहाँ पे कर लेगा रफ वर्किंग, बेटा दनादन फटके लगेंगे आपको। रफ वर्किंग के लिए क्वेश्चन पेपर जो मिलेगा ना उसके ही एंड में पेजेस दिए होते हैं रफ वर्क करने के लिए, वहीं पे रफ वर्किंग आपको करनी है, समझ रहे बात, है ना। ओके, एंड देन कुछ बच्चों का क्या दिक्कत होता है ना मैथ्स के पेपर में, वो क्या करते हैं ना, पेपर दे के आते फिर मैसेज करते मुझे, सर मैंने ना फोर्टी फाइव मार्क्स का सॉल्व किया है, मैं पास तो हो जाऊंगा ना। अरे मेरे ढोकले, मुझे एक बात बताओ, कैसे पास होंगे यार तुम, जब सॉल्व ही चालीस पैंतालीस मार्क का कर रहे हो, कैसे होगा बेटा यार। कम से कम <laughs> वैसे तो बोलते हैं कि सार पूरा पेपर अटेम्प्ट करना चाहिए, बोलते सर सर नेगेटिव मार्किंग, बेटा मिनिमम अस्सी मार्क का तो अटेम्प्ट करो मिनिमम यार, तुम अटेम्प्ट ही पैंतालीस मार्क का कर रहे हो, फिर तुम एक्सपेक्ट करेंगे पास हो जाएंगे, कैसे होगा ये चीज़, है ना। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा पेपर अटेम्प्ट करने की कोशिश करें, है ना। येस, नेगेटिव मार्किंग होती है तो थोड़ा सा डर लगता है, पर कोई दिक्कत नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा आप अटेम्प्ट कीजिए तो ही पास होने के चांसेस भी आपके बढ़ेंगे, ठीक है ना। मैं ये नहीं बोल रहा कि ये वाले बच्चे पास ही नहीं हो सकते, लेकिन मेजोरिटी बच्चों के साथ तो क्या बताऊँ पास नहीं हो पाता। तो प्लीज़ ऐसी हरकतें ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा पेपर को अटेम्प्ट करें, आपको चीज़ें याद ज़रूर आएंगी। अगर ऐसा लगता है कभी एग्जाम में कि आप चीज़ें भूल रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप डीप ब्रीदिंग करें, आपको चीज़ें ज़रूर याद आएंगी, ठीक है ना, धैर्य रखें। एंड फाइनली जो है आ, किसी भी अगर क्वेश्चन में अगर आप अटक जाते हैं, है ना, आपको लगता है कि सर इसका जवाब तो निकल नहीं रहा है, तो और आप उस साल में दस पंद्रह मिनट लगा दिए, ऐसी हरकतें नहीं करनी है। जैसे आपने कोई सवाल देखा, आपने सोचा उस पर थर्टी फोर्टी सेकेंड्स, यार मुझे याद रहेगा, याद नहीं आ रहा है, बहुत ट्राई किया याद नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, अगले सवाल पे चले जाओ, तुरंत अगले सवाल पे चले जाओ। प्लीज़ किसी भी एक सवाल पे ज़्यादा टाइम पास नहीं करना है, ठीक है ना। यस, सो अब जो है आप जाइए एग्जाम्स के लिए, और all the best for your mathematics exams. And जैसे ही आपका मैथ्स का पेपर हो जाएगा, इस यूट्यूब चैनल पे Unacademy CA Foundation में आप आ जाना। मैं Economics BCK के बहुत ज़बरदस्त मैराथन्स आपके लिए लेके आया हूँ, ठीक है ना, तो आप ज़रूर आइए उसमें। एंड Economics बीसी का BCK का तो टेंशन छोड़ ही देना है आपको, ठीक है। सो अपना ख्याल रखें, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें, क्योंकि हम हमारे पेरेंट्स में ना कुछ भी नहीं है। और मैथ्स का पेपर दे के आओ, एंड जैसे ही पेपर हो जाता है मैथ्स को भूल जाना है, इको BCK के बारे में सोचना चालू कर देना है, ठीक है ना, टेंशन लेना है। All the best for the exams.